दोस्तों, आज की इस वीडियो में बताएँगे कि zoom app पे आईडी कैसे बना सकते हैं, अपना अकाउंट कैसे वहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में यही बताएँगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। एंड गाइस, आप लोग मेरे चैनल पर नहीं होते चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे zoom app को ओपन कर लीजिए। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिएगा प्ले स्टोर से। एंड उसके बाद इसको ओपन कीजिए। एंड उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करना है। बीच वाले पे क्लिक कीजिए साइन अप पे। और जैसे आप साइन अप पे क्लिक करते हो तो बर्थ ईयर आपको सेलेक्ट करना सबसे पहले, मतलब दो हज़ार दो या दो हज़ार तीन जितने भी आपका बर्थ है ना, मतलब 2010 जो भी आप कर लीजिए, मेरा 2003 है तो मैं कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको ईमेल आईडी यहाँ पे डालना होगा, ठीक है। ईमेल डाल लीजिए। ईमेल डालने के बाद आपको यहाँ पे ओटीपी आएगा और ओटीपी यहाँ पे डाल लीजिएगा। और कंफर्म वगैरह कर लेने के बाद यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पे आपको नाम क्रिएट करना है, एक नाम रखना है अपना, और फर्स्ट नेम लास्ट नेम जो भी हो आप रख लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं रख लेता हूँ सूरज, मेरा जैसे कि नाम है तो मैं सूरज लिख लेता हूँ। एंड उसके बाद जायसवाल लिख लेता हूँ। इसी टाइप से आप कुमार भी लिख सकते हैं, जो भी आपका नाम हो आप लिख लीजिएगा, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे लिख लेने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहीं पे मेन पॉइंट है, पासवर्ड क्रिएट करने में बहुत सारे लोग मिस्टेक करते हैं कि गाइज आपको यहाँ पे सिर्फ आठ डिजिट का पासवर्ड रखना है, ठीक है। और यहाँ पे एक स्मॉल लेटर और बिग लेटर मतलब कि कैपिटल और स्मॉल दोनों रखना है, और एक एक दो तीन चार या फिर कुछ भी रैंडम नंबर लिख सकते हैं। मतलब तीनों कैरेक्टर का यूज़ करना है, स्मॉल लेटर और कैपिटल लेटर और प्लस क्या बोलते हैं एक दो तीन चार, ये कुछ आप लिख लीजिएगा। और ठीक है गाइज, आई होप कि आप मेरे बात को समझ रहे हैं क्या मैं बताना चाह रहा हूँ। हाँ तो दोस्तों पासवर्ड वगैरह क्रिएट कर लेने के बाद आपको यहाँ पे एक्सेस कैलेंडर पे क्लिक करना है, जिससे आपका जो भी डेट पे मीट रहेगा ना, मीटिंग वगैरह रहेगा जूम पे, वो आपका ऑटोमेटिक वहाँ पे मैसेज आ जाएगा, कैलेंडर सेलेक्ट रहेगा तो। और यहाँ पे गाइस अपना प्रोफाइल को एडिट कर लीजिए, फोटो वगैरह ऐड करना चाहे तो ऐड कर सकते हैं, नाम वगैरह में कुछ भी चेंजेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे फोटो क्लिक कर लेता हूँ, कोई भी एक फोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे फोटो सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पे सिंपल सा कंटिन्यू कीजिए। आप यहाँ पे नाम वगैरह चेंज करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं। और यहाँ पे सिंपल सा प्लीज़ वेट का यहाँ पे आता है, कुछ टाइम तक वेट करने के बाद आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आ जाएगा। और यहाँ पे ईजिली जैसे आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करोगे, न्यू मेट ज्वाइन और यहाँ पे शेड्यूल वगैरह का सारे कुछ का ऑप्शन आ रहे हैं, मतलब कि आपका आईडी ओपन हो चुका है ऐप पे, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा किस टाइप से zoom app पे अपना अकाउंट बना सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं।